ब्राट तो यू बाइ टेक्नो स्पार्क 20 सीरी स्मार्टफोन्स महरावली के इस मुख्य मार्ग से आगे भुल भुलिया तक जाएगा आप देखें इस पूरे रोट सो को हर एक कोने को बिलकुल आमाधी पाटी के जंडों से उनके बैनर से सजा दिया गया है और यह बहुत बड़ी जिम्मेदारी है क्योंकि यह अर्विंद केज्रिवाल का जेल से आने के बाद पहला रोट सो है और इसको मेगा रोट सो बनाने के लिए बंपर यहां पर भी हो इसकी सारी जिम्मेदारी जिनके कंदों पर है वो यह लोग है यहां से विदायक है नरेश यादो और इनकी जिम्मेदारी है कि इस मेगा रोट सो को कैसे हिट किया जाए कि रिवाज जी की जो पहली रैली है जेल से आने के बाद उसको कैसे दिखाया जाए कि चंता देखती रह जाए नरेज जी सुभह से आप इस रैली के लिए लगे हैं अपनी पूरी टीम के साथ लगे हैं थोड़ा वक्त हमारे लिए भी निकाला चलिया धन्यवाद लेकिन कित बहुत ही उतसाहित हैं हम लोग यहां पर रोड़शोग कर रहे थे वह बगवत मांजी आ रहे थे लेकिन जमानत के बाद में अर्मीं जी ने भी इस रोड में आने के लिए कहा है तो हम लोगों के लिए गरव की बात ए और यह वही जगह है जहाँ दो हजार बीस में इसी ज आज महल से लेकर भूल भूलेया तक रोड शो हुआ था जब मेरा चुनाव था लेकिन आज दक्षनी दिल्ली लोकसभा के प्रत्यासी सहीराम पहलवान जी का यानि लोकसभा का चुनाव है और यहां महरोली के अंदर एक बहुत बड़ा मेगा रोड शो होने जा रहा है जिसम में 10 की 10 विधान सभा भी पार्टिस्पेट करेगी लेकिन महरोली विधान सभा की प्राइम प्राइमरी जुम्यवारी है कि सारे लोग यहां के शामिल हो दो-तीन दिन से हम लगातार इस रोड शो की तयारी कर रहे हैं कल रात को भी हम 11 बजे तक अलग-अलग छेतर में घू बुलईया तक यह रोड शो जाएगा चार बजे जहाज मैल पर से स्टार्ट होगा देखिए एक सवाल हर कोई उठाता है कि आमाधी पार्टी इतने कम समय मैं मैंज 10 साल की पार्टी है 50 साल पुरानी पार्टी के सामने चुनाव लड़ दिये कैसे इतना अच्छा पाइट क पूरी सिद्धत से आमाधी पार्टी का कहर करता निवाता है साइध यहीं वज्या है कि इन लोगों के बदौलत ही ऐसे लोगों के काम करने के तरीके से ही आमाधी पार्टी जो है यही तनों उनकर रूपी है जिस तरह से कल मुझे पता चला कि हमारे यहां रोट शो में आने वाले हैं तो सभी लोग पूरी दिल्ली गई थी प्याड जेल पे उनको रिसीव करने के लिए लेकिन मैं स्पेशल अपनी पूरी टीम के साथ में अपने रोट शो की तैयारी के लिए कल से मैं लगा हुआ सब जगे हम लोग आज सुबह से लोग गए हैं दूसरे चेतर में कुसंपुर पाड़ी गए हैं मोतिला लहरू कैम जेनियों गए हैं हर जगे हम लोग भूम रहे हैं रजोकरी गए तो सारी तयारिया चल रही है आज भी मैसिज था सभी विधायकों के लिए कि वहां आपका हनुमानमंदीर आया है अरविजी ने खुद का बाधा लेकिन हमारी प्राइमरी डूटीए कि हम अपने रोटव का द्यान दे और ये महरु सी बात है मेरी जुम्मेवारी है और हमारे सारे कारेकरता हों dollars तो मेहुली की पूरी टीम यहीं पर ही उनका स्वागत करेगी यहीं पर हम उनसे पहली बार जेल के बाद में मिलें करकरता है और तैयारी के लिए हर एक कारेकरता यहां पर लगाये कितने लोग आएंगे और आप लोग के अंदर किस तरह का उच्छा है लगबग लगबग ला साथ हम यहीं पर अपनी तैयारी यहों में लगे वे तो लोगों को बुला रहे थे आवान कर रहे थे और सुबह जल्दी उठकर हम फिर से अपने उसकारे में लग गया है और बहुत विश्वास है कि यह रोडशो इस पार होगा सीयम साब का एक एक एतिहासिक रोडशो अब तो मुझे लगता है कि ऐसा तुफान आ गया है कि बीजेवी को साफ कर देगा और अब इंडिया गठबंदन जो पूरा देश में जो चुनाव लड़ रहा है तो अब जबरदस्त फाइदा इंडिया गठबंदन को होने वाला है और आम आदमी पार्टी जितनी सीटों पर लड़ रही है वो तो जीतेंगे जीतेंगे लेकिन बाती पार्टियां लड़ रही है उनको भी बहुत बड़ा पैनिफिट है तो यह इस तुफान को मान लो कि बीजेवी को ही कुछ आड़ने के लिए तुफान बीजेवी को बिल्कुल साफ कर देगा ऐसा इनका कहना है पर पार चालिस के पार जाए पर भी आप लोग को थकान वरिया इसरेईली को लेकर इस इंतिजाम लेकिसे इसमें फकान बिल्कुल नहीं है उट्टा में जोश है जब से कल से हमारे मुखिया अर्विन के जीवाल जी जेर से बाहर है हम लोगों में जोश रहे हैं बहुत से मubliyr kup जार तो यहां यहां इतने उसाहित है मिरोडी जंता मिरोड में वेल्कम करने के लिए वहां करने के लिए वहां cowboy जी ितने के साहितह उनका विलकुत तयार पर है वार आप जब जब मंत्री महरोली कि सुझो कि अब जयर में हमारी कि सेंट परसंट अब जीत हमारी हुई है तो यह बहुत अच्छा संकेत है कि इस बार मुख्यमंद्री जी आ रहे हैं और सीधा सीधा यह है कि सहीरांदी इस बार हमारे आसे सांचत चुने जाने वाले यह हर चीज का गुणा घटाओ करके ही यहां के कार्यकरता दावा करते हैं हाला कि इसका पैसला चार तारीके बाद आएगा और भी कुछ लोग है सर यह बताइए कि इस तरह आप लोगों के पीच जा रहा है अब जब केज्रिवाजी जेल से बाहर है तो अब लोगों के बिच किस तरह का रिस्पांद है बहुत अच्छा गुनून है जोस है कि हमारे राश्मिस्ता योजगर्दी के बाद आ रहे हैं पच्छार यहां से ज दोनों पाटिया करती है और किस तरह से आपकी जिम्हादारी क्या दिक और आप कैसे इस काम को कर रहे हैं जब से सुने कि अब जोस और दोगुना बाढ़ गया है और हम हमारे मेले साथ के द्वारा यह पूरे रेली को सफल बनाने के लिए हम जीत वर मेहनत कर रहे हैं और हमरा सब से सबसे प्राइयोटिय है कि हमारा लोस अब कि दिल्ले में 7 विदाएक नेरे जो निकलेगी वह रोट सो का जो परसेंटेज जो है वोटो में आएगा इसकी महरुली में आप देखिए जो मैं यहां से 2015 में चुनाव लड़ा तो 16,000 प्लस से जीता जब 20,000 में 2020 में लड़ा तो 18,000 प्लस से जीता तो हमारा टारगेट है कि जो मार्जन मिनीमम मार्जन जो मेरे ताइम में था अतना मारजन कम से कम यहां पर सही राम पहलवान जी को मिले और अर्विन जी के प्रोग्राम हमेशा होते हैं विसली बार भी हुए थे और यह तो उससे भी बड़ा एक मेगा रोड शो होनी जा रहा है क्यों मैं तो कहूंगा कि हमारे लिए बहुत सुभागे की वात है कि महैरोली वितानसवा में हो रहा है और सहीराम पहलवान-जी के छेत्र में हो रहा है दक्षणी दिल्ली में हो रहा है हम लोग मिलकर इस दक्षणी दिल्ली को जीते ये सढग है चिमहरों बाइब ह creator मृटं और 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 पीजह और करना चाहरा हूं हम लोग जितने अगर हम दोग 10,000 आदमी आते हैं तो हमारा 40,000 बोड मिलती है तो कि हमारे एक-एक कार्ज करता है एक-एक आदमी पैसे से नहीं आता है दूसरे पाटी पीजे विपाले पैसे देखे रेली में लेके जाता है उसमारे के कार्ज करता अपने इच्छा सक्थी से अपने से आते हैं आपने च्हेत से खर्चाως कर देगे है तो हम एक आदमी आ रहरे हैं पूरा भरा हुआ है अंदैसा यहीं है कि यह मेगा रोड दिल्ली में जो लोग सवाची जो चुना हो रहे हैं उसकी जलक है और इस तरह के अकारेक्राम दिल्ली में आगे होते रहेंगे अमर्दिपकवार दिल्ली तक झाल झाल झाल